Hello guys, welcome back to my channel. मैं Neelam Sharma, hair and makeup artist. कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो वीडियो आप देख सकते हैं कि जो आज उन्होंने ड्रेस पहनी है वो ब्लैक और मजंटा कलर की है। तो हम किस तरह से इस सेट के लिए मेकअप करेंगे, और मेरी क्लाइंट की रिक्वेस्ट थी कि उन्हें लाइट मेकअप चाहिए, डार्क मेकअप नहीं चाहिए, आइज़ का ब्लैक नहीं चाहिए, स्मोकी आइज़ नहीं चाहिए। तो फर्स्ट हम वाइप से उनका फेस क्लीन कर रहे हैं कि इंसान क्लाइंट ना कोई भी प्रोडक्ट लगा के आए तो वो रिमूव हो जाए। तो इसलिए फर्स्ट ऑफ ऑल है कि आप उनका फेस क्लीन करें और उसके बाद में क्लींजर का यूज़ करें, और जिससे कि आपकी स्किन एकदम प्रोटेक्ट हो जाए। और इसीलिए मैं सेटाफिल का यूज़ करती हूँ। और मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ मिस्ड, और मिस्ड से जो है वो मेकअप में ना अलग ही साइन बनी रहती है, तो इसलिए हम मिस्ड यूज़ कर रहे हैं। और उसके बाद में गाइज़ हम यूज़ कर रहे हैं इसमें मॉइस्चराइज़र। अब आप पूछेंगे कि मॉइस्चराइज़र में और प्राइमर में अंतर क्या है। तो प्राइमर तो हमारा स्किन का ना एक मेकअप को प्रोटेक्ट करने के लेयर बन जाता है, और जो मॉइस्चराइज़र होता है ना उससे मेकअप स्मूथ रहता है। तो ये इसलिए यूज़ होता है मॉइस्चराइज़र और प्राइमर में ये डिफरेंस है। तो गाइज़ अगर आप लोग को ना पता हो तो इसलिए मैंने बताया आप लोग आपके लिए। और यहाँ हम कर रहे हैं आईब्रो डिफाइन। आईब्रो डिफाइन के बाद में हम कर रहे हैं कंसीलर, और कंसीलर मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का, और मेबलिन का काफ़ी अच्छा कंसीलर है। आप अगर इस तरह से पता है आइज़ मेकअप करते हो ना तो आइज़ मेकअप का लुक है वो बिल्कुल डिफरेंट दिखाई देता है और बहुत खूबसूरत आता है। तो आप इस तरह से मेकअप करें और बड़ा ही खूबसूरत लगेगा। और उसके बाद में कॉम्पैक्ट पाउडर से उसे सेट ज़रूर करें। सेट करने से आपकी आइज़ मेकअप में कोई लेयर नहीं पड़ेगी। अगर आप कॉम्पैक्ट यूज़ नहीं करेंगे तो एक लेयर पड़ेगी। यहाँ मैं मर्जेंटा कलर की हेलो आइज़ दे रही हूँ और बहुत लाइट शेड यूज़ कर रही हूँ मर्जेंटा का। बहुत ज़्यादा लाइट है मेरा ये। आ, हमेशा आप light to dark shade use करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और इसके बाद में हम दोनों आईब्रोज़ को साथ साथ करेंगे ना तो गाइज़ हमें पता रहता है कि कहाँ लाइट कलर लगा है, कहाँ डार्क लगा है। और हमेशा आप थंब की हेल्प से ना अपने आईब्रो को थोड़ा आर्च कर लें, जिससे कि जो भी लेयर पड़ती है ना हमारी आइज़ में वो लेयर से हट जाए और लेयर पे भी अच्छे से हमारा प्रोडक्ट लग जाए। तो इसलिए आप हमेशा उस आईब्रो को अपना आर्च करें, उसके बाद ही आप प्रोडक्ट लगाएं। और यहाँ मैं लूँगी थोड़ा हल्का सा पिंक शेड ले रही हूँ और पिंक शेड मैं मिड में लगा रही हूँ। और आप अच्छे से कर लें क्योंकि मैंने ऊपर लाइट लगाया था, फिर मैं डार्क ले रही हूँ। और उसके बाद में हम यूज़ कर रहे हैं स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर, सॉरी हाइलाइटर नहीं, आई शैडो सिमरी ले रहे हैं। और ये सिमरी मेरी हल्की सी गोल्डननेस में भी है और सिल्वर में भी है, दोनों का मिक्सर है ये वाली सिमरी का। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छे से मेकअप आ रहा है। और ये डे का मेकअप था तो इसलिए ज़्यादा आप डार्क ना करें और क्लाइंट से ज़रूर पूछें कि उन्हें किस तरह का मेकअप चाहिए। गाइस एक और चीज़ कि आप अगर करेक्टर यूज़ करते हो ना तो येलो करेक्टर के बाद में आप जो भी करेक्टर ऊपर से शेड लगा रहे हो तो उससे ना अलग ही कलर निकल के आता है। अगर आप डार्क शेड का करेक्टर यूज़ कर रहे हो और फिर आप ऊपर से फाउंडेशन ले रहे हो या बेस यूज़ कर रहे हो तो वो डार्क शेड में चला जाता है। इसलिए अगर आप येलो करेक्टर से अपना हाइड करते हो और उसके बाद में आप कोई भी शेड लगाते हो ना तो वो फेयर टोन में ही जाएगा, डार्क टोन में नहीं जाएगा। तो यहाँ मैं येलो करेक्टर यूज़ कर रही हूँ और वीडियो थोड़ा मेरा फास्ट है और येलो करेक्टर यूज़ करने के बाद में अब हम यूज़ करेंगे इनका बेस और बेस मैं ले रही हूँ आइब्रेरी इनका सेट क्योंकि इनका जो टोन था वो फेयर टोन था। आप हमेशा उनके नेक पे लगा के चेक कर सकते हैं कि उनके सेट कौन सा जाएगा। तो आप जब भी प्रोडक्ट लगाएँ उसे अच्छे से ब्लेंड कर दें जिससे कि लेयर ज़्यादा ना हो। और यहाँ आइब्रेरी सेट में यूज़ कर रही हूँ मैं, ना तो कोई हाईलाइटिंग दूँगी ना कुछ दूँगी क्योंकि मैं नॉर्मल मेकअप दे रही हूँ। तो हाईलाइट पॉइंट आपको देने की ज़रूरत है नहीं, ओनली मैं ब्राउन्ज़र यूज़ करूँगी और मैं ये प्रोडक्ट अच्छे से पूरे फेस पे कवर कर रही हूँ। और कवर करने के बाद में हम करेंगे ब्लेंडिंग और ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करेंगे। आप आइज़ मेकअप देख सकते हैं कितना अच्छे से लुक आ रहा है ना, तो नॉर्मली आइज़ आप इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। आप ब्राइडल को भी इस तरह से दे सकते हैं। जिन्हें लाइट मेकअप चाहिए ब्राइडल को तो उनका भी आइज़ मेकअप आप इस तरह से दे सकते हैं। आप देख सकते हैं वो मैंने अच्छे से ब्लेंड कर दिया और उसके बाद में हम कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर रहे हैं। कॉम्पैक्ट पाउडर शेड मैं यहाँ पे ले रही हूँ फॉर एवर फिफ्टी टू का है और शेड नंबर ज़ीरो ज़ीरो वन है और काफ़ी अच्छा कॉम्पैक्ट पाउडर है। आप फॉर एवर फिफ्टी टू के जो प्रोडक्ट हैं वो काफ़ी अच्छे हैं तो आप वो बाय कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट हैं उनके, मेरे पास काफ़ी चीज़ें हैं फॉर एवर फिफ्टी टू की। तो उसके बाद में आप लॉक करना मेकअप के लिए बहुत ज़रूरी होता है जिससे कि वो लॉन्ग लास्टिंग रहे और जितने टाइम आपको रखना है उतने टाइम तक रहे। यहाँ मैं ब्राउन्ज़र यूज़ कर रही हूँ और ब्राउन्ज़र आप देख सकते हैं आपको किस तरह से यूज़ करना है। और ऑलरेडी मेरे उनके क्लाइंट के थे पर मुझे थोड़े से शार्प करने थे इसलिए मैं वो यूज़ कर रही हूँ। और ब्लशर मैंने बहुत कम दिया है क्योंकि उन्होंने बोला कि हमें लाइट मेकअप ही चाहिए, आप डार्क ना करें। तो आप ये क्लाइंट से ज़रूर पूछें कि उन्हें किस तरह का चाहिए। और मैं ब्लशर यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। और ब्लशर मैंने देखिएगा लाइनर जो है वो हाफ लाइनर कंप्लीट करा था। आजकल ट्रेंडिंग में चल रहा है कि नोज़ी पे भी ब्लशर चल रहा है, तो यहाँ मैंने हल्का सा नोज़ी पे भी दिया था और अच्छा भी लगता है। इसके बाद में हम यूज़ कर रहे हैं कलर बार का। कलर बार का हम हाइलाइटर यूज़ कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा है। आप डे में इसे यूज़ करें तो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। आप ये यूज़ कर सकते हैं और शेड नंबर है गोल्डन इसका। और इसके बाद में आइज़ मेकअप उन्हें डार्क नहीं चाहिए था, उन्हें लाइट चाहिए था, इसलिए हमने लाइट आइज़ मेकअप दिया है। जो शेड हम ऊपर यूज़ कर रहे थे वो ही हम नीचे यूज़ कर रहे हैं।
गाइस इस तरह से यूज़ करके ना थोड़ा सा जो है वो न्यूड मेकअप लुक आ जाता है और थोड़ा अच्छा लगता है क्योंकि आजकल ज़्यादा हैवी मेकअप नहीं चल रहा है कि आप काजल दो, ज़्यादा दो। पर हाँ ये एक चीज़ है कि अगर क्लाइंट को पसंद है तो आप दे सकते हो क्योंकि मेरी क्लाइंट को नहीं था पसंद। तो यहाँ मैं विंक लाइनर दे रही हूँ और हल्का सा ही विंक लाइनर दे रही हूँ। और पता है विंक लाइनर देने से एकदम इनके आइज़ का आप देख सकते हो कि किस तरह की शेप आ गई है और थोड़ा सा मैंने ब्रॉड मोटा दिया था। आप इस तरह से दे सकते हैं और आप आइज़ के अकॉर्डिंग ही दें कि उनके आइज़ पे किस तरह से अच्छा लगेगा। यहाँ मैं कैरी कर रही हूँ पिंक कलर की लिपस्टिक और उनके दुपट्टे से मैच कर रही थी। इसलिए आप ड्रेस के साथ देखें कि उनके ऊपर क्या सूट करने वाला है, तभी आप यूज़ करें। मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा था, इसलिए मैंने ये यूज़ करा है। और इसके बाद हम कंप्लीट देखिएगा, बहुत अच्छे से करना है कि सारी चीज़ें उनकी प्रॉपर तरीके से हों और लिपस्टिक जो वेयर करें वो प्रॉपर तरीके से करें, जो उनकी ऊपर की हार्ट शेप दें वो भी कंप्लीट अच्छे से दें। और मेरे साथ हमेशा क्या है ना, क्लाइंट के साथ एक प्रॉब्लम हो जाती है कि वो लिप्स ऊपर नीचे कर लेते हैं, थोड़ा बहुत प्रोडक्ट ना ऊपर नीचे लग जाता है, तो वो मैंने आपको बता ही दिया कि आप उस तरह किस तरह से क्लियर करेंगे। तो आप मेरा क्लाइंट का मेकअप देख सकते हैं कि कितना औसम लग रहा है और उनका मैंने हेयर स्टाइल भी कुछ अच्छा सा बनाया था। हेयर स्टाइल की वीडियो मैं आगे गाइज़ आप लोग के लिए ज़रूर लेकर आऊँगी, तो प्लीज़ इस तरह से ही आप लोग मेरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। और अगर आप लोग फर्स्ट टाइम हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ के साथ बेल आइकन बटन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आगे की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे। आई होप आपको मेरा मेकअप अच्छा लगा होगा, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और देखिएगा मेरी क्लाइंट कितनी प्रिटी लग रही है, एकदम एकदम बहुत अच्छा लुक आया है उनका और काफ़ी खुश हो गई थी। तो thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।